आज मैं आप लोगों कु क्लास 12 हिस्ट्री का निव्स लेबस बताने जा रही हूं आकोडिंग टू 20, 21 तू 20, 22 के अकोडिंग ये स्लेबस आप लोगों के लिए कोई नया स्लेबस नहीं है इसको नया स्लेबस का नाम इसलिए दिया गया है कि जो लास्ट एर के जो बच्चे थे कोविड की वज़े से उनके कई चेप्टर्स डिलीट कर दिये गए थे यो कह सकते हैं कि उनके स्लेबस का जो 30 परसेंट जो पोर्शन था वो डिलीट कर दिया गया था लेकिन इस साल हमें क्या है सारे चेप्टर्स को रिडाउट करना है अब हम अपने पेपर की बात करते हैं तो हमारे स्टी का क्या है 100 मार्क्स का पेपर होता है जिसके अंदर हमारे 80 मार्क्स का थोरी पोर्शन होता है जिसका हमारा पेपर होता है और 20 मार्क्स हमें प्रोजक्ट वर्क करना होता है जो हमें क्या है साल के एंडिंग में बनाना होता है अब हम हम history की जो book है 12th class की उसके 3 partition है तो first partition है उसको ancient history के नाम से जाना जाता है जो second partition हो middle history के नाम से और जो third partition हो modern history के नाम से जाना जाता है अब हम बात करते हैं कि जो 2020 के according जो हमारे chapters थे history के उनका पुराना नाम था वो change करके अब उनके नए नाम दे दिये गए हैं लेकिन कोई भी घबराने वाली बात नहीं है उनके अंदर का जो content हो बिल्कुल same है या तो आप नए chapter से पढ़िए या पुराने chapter से पढ़िए अब ह फस्ट बुक की बात करते हैं इसके अंदर ancient history के अंदर हमारे जो 80 marks का थोरी portion होता है उसमें 24 marks हमारे ancient history से paper आता है तो फस्ट चेप्टर है हमारा पुराना नाम है जिसका brick, beads and bone अब उसका change करके नाम रख दिया गया है the story of the first cities हडपन आर्कोलोजी तो इसके अंदर हम अडप सेकेंड हमारा political and economic history नया नेम है how inscriptions tell our story इसका old name था king's farmers and town early states and economic आप्रोमेक्स टाइम 600 BCE to 600C अब हमारा third chapter है social history using दमा भारता और fourth chapter है जिसका new name है history of बुद्धिजम साची स्टूपा तो यह ancient history का जो second chapter और third chapter और fourth chapter की बात करें तो इसनका जो time period है वो एप्रोमेक्स 600 BCE से लिखकर 600 CE का time period है लेकिन इनमें बस इतना अंतर है कि जो second chapter है उसके अंदर political और economic conditions की बात की गई है third chapter के अंदर social समाज से related जो conditions थी उनकी बात की गई है और fourth chapter के अंदर cultural developments हुए जो buildings बनी जो नए नए thinkers आये उन सब के बारे में हम read out करेंगे तो यह जो chapters हैं cash brands आप लोगों के लिए बहुत ही easy going है और आप इनको अच्छे से read out करने के बाद 24 marks प्राप्त कर सकते हो मेरे channel पर जाकर आप videos को देख सकते हो मेरे channel का नाम है study with jenny मैंने हर एक chapter को क्या है अपने channel के उपर एक से डेड़ घंटे में खतम कर दिया है और मेरे जो chapters हो fully explained है जिन लोगों ने chapters को read out कर लिया है उनके लिए तो ये videos बहुत ही helpful होने वाली है लेकिन जिन लोगों ने एक भी बार chapters को read out नहीं किया यहां तक की book को हाथ भी नहीं लगा है उनके लिए भी मेरी ये जो videos है fully explained है तो बहुत जादा helpful होने वाली है तो friends एक बार आप जाकर मेर videos को मेरे channel पर check out करें आप लोगों को अच्छी लगे तो आप मुझे like और subscribe करें अब हम second portion की बात कर लेते हैं book की middle history, middle history के अंदर हमारे 5th से लेकर जो 9th तक की chapters है वो आने वाले हैं तो last year का है जो हमारे 5th chapter था middle society through travelers accounts इसको delete कर दिया गया था लेकिन इस session में हमें इसको भी read out करना है यह बहुत ही interesting chapter है इसके अंदर जितने भी हमारे बार से जो travelers आये उनके बारे में read out करेंगे और इस chapter में हमें नई नई जानकारियां भी मिलेंगे 6th chapter है हमारा religious history दा बगति सूफिट अदर यह chapter थोड़ा लेंदी जरूर है लेकिन यह बहुत ही tricky है और बड़ा ही interesting है और 7th chapter हमारा new architecture हम पी यह बहुत ही interesting और बहुत ही easy chapter है और 8th chapter हमारा Argyrian relations दा आइन एकबरी लास्ट इयर इसको delete कर दिया गया था लेकिन इस साल हमें इस सारे chapters को read out करना है 9th chapter हमारा दा मुगल कोर्ट रिकंस्ट्रक्टिंग histories throw chronological तो medieval history की बात करें तो इसके अंदर जो हमारा paper कितने marks का paper आने वाला है 25 marks का paper आने वाला है अब हम 3rd portion की बात करते है modern history के modern history के अंदर हमारे जो 10 chapters से लेकर 15 तक के chapters रहने वाले हैं और इस portion के अंदर हमारे 26 marks की question answers आने वाले हैं तो इन chapters को भी हमें बहुत अच्छे से read out करना है और हमारे हमारे यह book है यह जो सबसे easy part की बात करें तो ancient जो history का जो portion है वो सबसे easiest portion है तो इस परकार से हम ने देखा कि जो हमारे history थी वो 3 partitions में divide थी और किस परकार से उनके जो marks था उनका dividations किया गया था लेकिन हमारा last final जो map बच जाता है तो हमारे तीनों portion से 5 marks के map आने वाले हैं तो यह map क्या है map में कुछ भी नहीं करना है map के अंदर कई बार तो हमें sites दी गई होती है उन point out की गई होती है उनको बताना होता कि कौन से sites है और कई बार हमें खुद उन चीजों को point out करना होता है तो students आपको maps को बिल्कुल भी skip नहीं करना है 5 marks आप बड़ी आसानी से ला सकते हो अगर आप maps को 3-4 घंटे देने के बाद क्या है आराम से आपको 5 marks मिल सकते हैं तो आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मुझे like करें subscribe करें साथी comment section में comment करके बताएं कि मेरी वीडियो कैसी लगी और thanks for watching my video I will meet my next video